Hello everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने घरों में बिल्कुल सुरक्षित होंगे। आज के इस वीडियो में हम UPSSSC PET से संबंधित बातचीत करने वाले हैं और बातचीत में बेसिकली आप लोगों के जो कमेंट्स हैं, जो डाउट्स हैं कमेंट्स में, उन सभी डाउट्स को लेकर मैं आज बातचीत करने वाली हूँ। मैक्सिमम जो कमेंट्स हैं वो इसी तरीके के हैं कि UPSSSC PET की तैयारी कब से, कहाँ से और कैसे शुरू की जाए, कैसे इस एग्ज़ाम में पहली बार में ही बहुत अच्छा परसेंटाइल लाया जाए। ये सभी डाउट्स आप सभी के मन में हैं और आज मैं इस वीडियो में इन सभी डाउट्स को क्लियर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो मैं बात करूँ कि UPSSSC PET की तैयारी आपको कब से शुरू करनी चाहिए, तो पहले तो नोटिफिकेशन की बात करते हैं। मैंने आप लोगों को दो या तीन दिन पहले एक वीडियो दिया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि UPSSSC PET का एग्ज़ाम अभी तक दो बार कंडक्ट हुआ है, 2021 में और 2022 में। जब ये एग्ज़ाम 2021 में कंडक्ट हुआ है और 2022 में भी कंडक्ट हुआ है, तो इस एग्ज़ाम में एक सिमिलैरिटी देखने को मिली, वो थी कि इस एग्ज़ाम का जो नोटिफिकेशन है वो आपका जून से जुलाई के महीने में देखा गया। अभी जून आपका शुरू हुआ है, तो आप यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार 2023 में PET exam का नोटिफिकेशन आपका जून से जुलाई के महीने में आपको देखने को मिलेगा। देखिए, आप सभी को पता है कि उम्मीद पर दुनिया कायम है। एक ये आशा लगाई जा सकती है कि ऐसा पिछली बार हुआ है तो इस बार भी आपके चांसेस हैं। आप यहाँ पर स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बता सकते हैं कि हाँ, पिछली बार ऐसा हुआ है तो इस बार भी आपका चांसेस हैं कि जून से जुलाई के महीने में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो जब नोटिफिकेशन आपको जून से जुलाई के महीने में देखने को मिलेगा और ढाई से तीन महीने बाद आपका एग्ज़ाम हो जाता है, तो अगर ढाई से तीन महीने बाद एग्ज़ाम होगा तो आपको यहाँ पर अपनी तैयारी के लिए कितना टाइम मिलता है ये आपको खुद से कैलकुलेट करना होगा। जब आप खुद से टाइम कैलकुलेट करेंगे तो आपको लग जाएगा कि हाँ, आपके पास इतना टाइम है, अब आपको इतने टाइम में इतनी सारी चीज़ें कवर करनी है। तो ये तो आपको क्लियर हो गया कि इस एग्ज़ाम के लिए तैयारी आपको कब से शुरू करनी चाहिए। दूसरा क्वेश्चन आता है कि इस एग्ज़ाम की तैयारी कैसे शुरू करें, कैसे इस एग्ज़ाम के लिए हम अपने आप को प्रिपेयर करें, किस तरीके से हम शुरुआत करें। अगर मैं बात करूँ शुरुआत की कि इस एग्ज़ाम के लिए आप किस तरीके से शुरुआत कर सकते हैं, तो सबसे पहले इस एग्ज़ाम का पैटर्न जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने 2021 में एग्ज़ाम दिया था, मैं टोटली ब्लैंक थी क्योंकि फर्स्ट टाइम UPSSSC PET का एग्ज़ाम हुआ था, मुझे कोई आइडिया नहीं था एंड सीरियसली मुझे कोई आइडिया नहीं था। बट मैंने इस एग्ज़ाम का पैटर्न जो है बहुत अच्छे से दिलो दिमाग में बैठा लिया था कि इस एग्ज़ाम का पैटर्न ये ये है। आपको भी मैं सजेशन दूंगी कि आप लोग सबसे पहले इस एग्ज़ाम का पैटर्न जानें। पैटर्न जानने के लिए मैंने एक बहुत ही बढ़िया वीडियो बनाया है। यकीन कीजिए कि अगर आप वो वीडियो देख लेंगे, मुझे नहीं लगता कि फिर आपको इस वीडियो को भी देखने की ज़रूरत पड़ेगी, पूरा देखने की, क्योंकि उस वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से समझाया है। मुझे मैं खुद पर्सनली अगर बोलूँ कि उस वीडियो से बहुत कुछ मैंने भी सीखा है। उस वीडियो को आप यहाँ पर देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पर जाके इस वीडियो को देख लीजिएगा। तो पैटर्न से संबंधित जितना भी आपके मन में डाउट है कि इस एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, वो आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और साथ ही साथ इस वीडियो में आपको ये भी पता चल जाएगा कि किस सब्जेक्ट के लिए आपको कौन से रिसोर्सेज फॉलो करने हैं। यकीन कीजिए कि वो वीडियो आपके लिए एक कह सकते हैं ना फुल पैकेज टाइप का है। वो वीडियो आपको वो उस तरीके का फुल पैकेज ही देगा। तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा। तो ये क्लियर हो गया कि आपको कैसे तैयारी करनी है। तो मैं आपको सजेशन दूंगी कि पहले पैटर्न जानें, उसके बाद आप जो हैं इस एग्ज़ाम के लिए तैयारी शुरू करें। कैसे करना है इस वीडियो में आप देख सकते हैं अच्छे से, ठीक है। अब आता है आपका कि कैसे शुरू करें, ये आपका क्लियर हो गया। अब आता है कि आगे और क्या करें। तो उसके लिए मैं आपको सजेशन दूंगी कि आपके पास अभी समय है। आप सभी लोगों का कहना है कि मैम UPSSSC PET की तैयारी करवाइएगा इस बार जब एग्ज़ाम होगा। तो मैं आपको पहले से एक चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि मेरे यूट्यूब चैनल पर पहले से जो वीडियोज़ हैं, जैसे कि मैंने एक एक सब्जेक्ट का एक एक टॉपिक कवर करवाया है, हिस्ट्री का, जियोग्राफी का एंड I think polity का भी करवाया है, और मैथमेटिक्स तो मैंने पूरा डीआई कंप्लीट करवाया है। इतना क्वेश्चन करवाया है डीआई का, इतना क्वेश्चन करवाया है, हर तरीके का क्वेश्चन मैंने डीआई का करवाया है। तो आपको मैं यही कहूँगी कि एक बार आप लोग क्या करें कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिएगा, वहाँ पर मैंने हर सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट आपको दे दी है। जाइए प्लेलिस्ट में आप वीडियो देखिए, नोट्स बनाइए, क्योंकि इस बार जब पेट एग्जाम होगा तो मैं आपको नोट्स नहीं बनाऊंगी। मेरा पूरा फोकस रहेगा सिर्फ और सिर्फ करंट अफेयर्स पर, क्योंकि करंट अफेयर्स तो आपको नया पढ़ना पड़ेगा। तो मेरा फोकस रहेगा सिर्फ और सिर्फ करंट अफेयर्स पर, क्योंकि करंट अफेयर्स के अच्छे खासे क्वेश्चंस आते हैं, और जनरल अवेयरनेस पे और प्रैक्टिस पे, क्योंकि मुझे पिछली बार ऐसा लगा कि मैंने आप लोगों को पढ़ाया ज़्यादा बट मैंने प्रैक्टिस उतनी नहीं करवा पाई। इतना मैंने पढ़ाया कि बच्चे कहने लगे थे कि मैम इतना सारा वीडियोज़ आप कैसे दे ले रहे हो, उनको पढ़ने के लिए समय कम पड़ रहा था। लेकिन इस बार मुझे प्रैक्टिस ज़्यादा करवानी है, क्यों? क्योंकि मैं पिछली बार आप लोगों को नोट्स बनवा चुकी हूँ, तो वहाँ से जाके आप नोट्स बना लीजिए, वो आपके लिए पहले से अगर आप बना हुआ होगा तो बहुत आसानी होगी आप सभी को। लेकिन करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस को आप साइड कर दीजिएगा, वो मैं आपको बहुत अच्छे से इस बार जब एग्ज़ाम होगा आपका तो पढ़ाऊँगी, ठीक है। बाकी करंट के लिए आपको करना क्या है कि जब आपका एग्ज़ाम आने वाला होगा तो उसके पहले का छः से आठ महीने का करंट पढ़ लीजिएगा। मैंने भी यही किया था और मेरा 98 पॉइंट समथिंग परसेंटाइल भी था। तो मैं आपको यही सजेशन दूंगी कि अभी से इतना बर्डन पालने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करिएगा, जब एग्ज़ाम होगा उसके छः से आठ महीने का करंट पढ़ लीजिएगा, उसके लिए मैं हूँ, डोंट वरी। बस आपको करना ये है कि अभी जितना मैंने बताया है बस उतना कर लीजिए, इनफ है आप लोगों के लिए। तो आई होप आप लोगों के जो डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।